नमस्ते, India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप, आपके साथ हूं मैं सोनल दहिया। अक्सर आप देखते होंगे कि घर पर भी आप बैठकर मोबाइल पर, लैपटॉप पर लगातार काम कर रहे हैं या फिर टीवी स्क्रीन को बैठकर बहुत देर तक देख रहे हैं या ऑफिस में आप काम कर रहे हैं तो आप बहुत देर तक बैठे हैं। तो ये जो बहुत देर तक बैठना है ना, ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है, क्योंकि अक्सर हम बैठे-बैठे जंक फूड कंज्यूम करते हैं। हम सोचते हैं कि थोड़ा टाइम पास हो जाएगा या थोड़ा मंचिंग हो जाएगी और इसके इससे आपका मूड रिफ्रेश होगा, लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे समय आगे बढ़ेगा, उम्र आगे बढ़ेगी, तो आप इस चीज़ को रियलाइज़ करेंगे कि एक जगह पर बैठे रहने से आपके शरीर को कितना बड़ा नुकसान पहुंचा है। कई ऐसी बीमारियां हैं जिसका ख़तरा बढ़ जाता है। एथेरोस्क्लेरोसिस एक बीमारी है जिसका ख़तरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आपकी जो धमनियाँ हैं वो एकदम से प्लाक बना देती हैं और हार्ट डिसीज़ का जो जोखिम है वो आपको घेर लेता है। काफ़ी देर तक अगर अगर आप बैठे रहते हैं तो आपका ब्लड सर्कुलेशन कम होता है, आपके जो शरीर में फैट जमा होना शुरू हो जाता है और आपकी जो वर्क एबिलिटी है वो कहीं ना कहीं कम होती चली जाती है। ब्लड सर्कुलेशन बिगड़ता है तो इसका सीधा-सीधा असर आपके ऊपर आता है। आपका आपके जो खून के थक्के जो हैं वो बॉडी में बनने शुरू हो जाते हैं, जिससे कि दिल के दौरे या फिर स्ट्रोक का ख़तरा बढ़ जाता है और हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी आपको घेर सकती है, क्योंकि लंबे समय तक अगर आप बैठे हैं, आपकी फिज़िकल एक्टिविटी ना के बराबर हो रही है, तो वो आपके ब्लड फ्लो में की कमी भी हो जाती है और उससे जो हाई ब्लड प्रेशर को ये सपोर्ट करता है। तो ऐसे में बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है आपको। मोटापे का ख़तरा बढ़ सकता है और इससे बचने के लिए आप थोड़ा कोशिश करें कि एक जगह पर अगर आप बैठे हैं तो थोड़ा एक्सरसाइज करते रहें, पैदल चलते रहें, बीच-बीच में एक छोटा सा ब्रेक ले लें। अगर आप बैठे बहुत देर तक काम कर रहे हैं तो कोशिश करें कि थोड़ा हिले डुलें, थोड़ा एक्सरसाइज करें, थोड़ा टहल लें। अपने वर्क प्लेस पे भी हो सकते हैं, आप अपने घर पर भी हो सकते हैं। तो आपको बहुत एक एक्टिव जो ब्रेक शेड्यूल होता है वो फॉलो करने की बहुत ज़रूरत होती है। इससे जो आपका शरीर है वो एक एक्टिव मोड पर रहता है। एक ही पोजीशन में बहुत देर तक बैठे रहने से जो बीमारियाँ आगे आपको घेर सकती हैं उनका ख़तरा कम हो सकता है। तो कोशिश करें छोटी मोटी एक्सरसाइज जो है वो करते रहें, एक जगह पर ना बैठें जिससे आपके शरीर में बीमारियां घेर लें आपको या आ, आगे आने वाले समय में आपको परेशानी का सामना करना पड़े।